हन जी राम राम जी क्या हाल चाल आपके उमीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाग होगा HPSC के तरफ से हरियाना पब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ से आप सभी के लिए गुड न्यूज आ गई है एक्जाम डेट रिलीज हो गई है यदि आप जाना चाहते हैं किन किन भरतियों के एक्जाम डेट आई है और आपका एक्जाम कब है यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहे नौलेज टीवी देशी ताव यूटूब चलंगो सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर इन्फोर्मेशन से ही समय पर मिलती रहे वीडियो को लाइक जुरूर कीजिगा आपका एक लाइक मुझे नेक्स्ट इन्फोर्मेशन आप तक पहुंचाने के लिए परेरित करेगा तो दोस्तो फटाफट से देख लेते हैं एक्जाम डेट कौन-कौन सी आई है तो यहाँ पर देखिए हरियाना पॉब्लिक सर्विस कमिशन की बात हो रही है एनाउंसमेंट करी गई है कमिशन ने डिसाइड किया है कि स्क्रीनिंग टेस्ट ले लेते हैं भई HPSA ने डिसाइड किया है कि स्क्रिनिंग टेस्ट ले लेते हैं अब कौण-कौण सी है 8-2023, Mining Officer की Vacancy है, Group B की तो 20 अगस्त को एक्जाम होने जा रहा है, 20 अगस्त को उसके बाद में Advertisement 9-2023, Assistant Mining Engineer AME की एक्जाम डेटा गई है 20 अगस्त उसके बाद में 29-2022, Sub-Divisional Engineer SDE, Civil की Group B की Vacancy है 27 अगस्त 2023 को एक्जाम है ये तीन प्रकार की जो एक्जाम डेट है दोस्तों ये आपकी आ गई है आज अभी 10 मिनट पहले ये नोटिस आया है अभी 10 मिनट पहले नोटिस आया है यदि आपने HPSC की इन भरतियों के लिए अप्लाई किया था तो आपकी एक्जाम डेट आ गई है अपने त्यारी को आप डेबल स्पीड से सरू कर दीजिए और दोस्तों हो सकता है आपने इन भरतियों के लिए अप्लाई करना चाहते थे लेकिन आपको पता ही नहीं चला उसमें पता है क्या के में रहती है आपने चैनल को सब्सक्राइब करने रखा यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा होता ना और बैल के आइकन को दबा के रखा होता जब यह वकेंस याई थी, तब में मैंने इनकी वीडियो बनाई थी, तब भी इनकी information शेयर करी थी, और बहुत सारे सातियों ने इस चीज का benefit भी उठाया था, तो यदि आप आगे की कोई भी भरती मिस नहीं करना चाहते हैं, कोई भी छोड़ना नहीं चाहते हैं, तो आप च 341 में, इस नंबर पर आप WhatsApp कर दीजिए, अपना नाम, address, qualification और आपका कोई सवाल है, तो वो, आपका नंबर सेव कर लूँगा मैं, और इस पर जब भी मैं status लगाँगा, तो आपको status के माध्यम से सभी बरत्यों की जानकारी मिल जाया करेगी, ठीक है, तो आज की इस वीडि